नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा ये video लेकर आई हूँ क्लास 11th के students के लिए जिनके पास painting subject है, उनके सेकेंड टर्म के chapter भारतीय कांस्य मूर्तियों के सॉल्यूशन के साथ। दोस्तों आशा करती हूँ आपको मेरा video अच्छा लगेगा। दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और video को लाइक करना ना भूलें, जिससे कि इसी तरह के और सॉल्यूशन और informative videos आपको मिलती रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। तो भारतीय कांस्य मूर्तियों के इतिहास के बारे में आप क्या जानते हैं? दोस्तों ये आपके एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस हैं। भारत में कांस्य मूर्तियों का इतिहास सिंधु घाटी से आरंभ होता है, जैसा कि आप सभी को पता है। यहाँ से पुरातत्ववेत्ताओं ने कांस्य से बनी कुछ मूर्तियां प्राप्त की हैं। इसमें क्या महत्वपूर्ण है? नर्तकी, रथ तथा सांड की मूर्तियां। इससे सिद्ध होता है कि सिंधु वासु, सिंधु वासियों को किस चीज का ज्ञान था? धातु विज्ञान का। और धातु विज्ञान क्या होता है? जिसमें धातुओं को पिघलाकर विभिन्न रूपों में, जैसे कि मूर्तियों और आकृतियों में ढाला जाता है। तो भारत में विभिन्न भागों से कांस्य की बनी बौद्ध, हिंदू व जैन प्रतिमाएं प्राप्त होती रही हैं और यह क्रम अनवरत अभी भी जारी है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर, जो है इतिहास की दृष्टि से किस काल को भारतीय कांस्य मूर्तियों का स्वर्ण युग कहा जाता है? बिल्कुल सिंपल, तो गुप्त काल पीरियड को कांस्य युगीन मूर्तियों का स्वर्ण युग कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन है फ्रेंड्स, भारत में किस विषय पर सर्वाधिक मात्रा में कांस्य मूर्तियां बनी हैं? तो भारत में दक्षिण भारत एक ऐसी जगह है जहां पर कांस्य मूर्तियां बहुत ज्यादा बनी हैं और किस विषय पर बनी है? तो नटराज विषय पर बनी है और नटराज शिव का ही एक रूप माना जाता है। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, नटराज नामक मूर्ति की विषय वस्तु का वर्णन कीजिए। तो नटराज जो कि कांस्य मूर्ति है, इसका निर्माण किसने करवाया था? चोल शासकों ने करवाया था। और दोस्तों ये बहुत ज़्यादा Important question है। ईसा की बारहवीं शताब्दी में करवाया चोल शासकों ने नटराज कांस्य मूर्ति का निर्माण। यह कांस्य मूर्ति तमिलनाडु के तंजावुर में बनाई गई थी। मूर्ति को बनाने वाले मूर्तिकार के बारे में कोई भी जानकारी हमें प्राप्त नहीं होती है। यह मूर्ति वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। चोल काल की इस कांस्य मूर्ति में भगवान शिव को अपने दाएं पैर पर संतुलित स्थापित किए हुए दिखाया गया है, जिसके नीचे उन्होंने अपस्मारा नामक दैत्य को कुचला हुआ है और अपस्मारा दैत्य बुराई और अज्ञान का प्रतीक माना जाता है। इस मूर्ति में भगवान नटराज के चारों हाथों को विशेष मुद्रा में फैले हुए दिखाया है, जिसमें से मुख्य दायां हाथ अभयहस्त मुद्रा में है और ऊपर के दाएं हाथ में उनका प्रिय वाद्य यंत्र डमरू है, जबकि ऊपर के बाएं हाथ में ज्वाला आग है तथा मुख्य बाएं हाथ में, मुख्य बायां हाथ उनका डोला हस्त मुद्रा में है, जो कि जुड़ा हुआ है अभयहस्त मुद्रा के साथ। उनके केश अर्थात उनके बाल की लटें दोनों ओर दूर तक फैली हुई हैं। उनकी इस नृत्य मुद्रा को व्रत रूपी जाला, ज्वाला ने घेर रखा है। तो दोस्तों, ये विवेचन है नटराज कांस्य मूर्ति का। क्वेश्चन नंबर पाँच, देवी उमा नामक कांस्य मूर्ति की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो देवी उमा मूर्ति शिल्प भी चोल शासकों द्वारा बनाई गई, कहाँ पर स्थापित की गई? थंजावुर, तमिलनाडु में। ये भी कांस्य धातु की प्रतिमा है और इसका निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में कराया गया। मूर्ति का मूर्तिकार कौन था, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती है। और आज की डेट में अगर हम इस मूर्ति को देखना चाहते हैं तो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में इसको रखा गया है। इस मूर्ति के आकर्षण का मुख्य कारण था इसकी लालित्यपूर्ण यानी कि लयात्मक, लयात्मक मुद्रा या आकृति। आकर्षण का एक अन्य कारण इसकी लयात्मक नृत्य मुद्रा भी है। इसने कमर के नीचे पहने हुए वस्त्रों के ऊपर आकर्षक कमरबंद नामक आभूषण धारण किया हुआ है। साथ ही सर पर विभिन्न स्तरों वाला एक मुकुट भी है। इस मूर्ति में देवी उमा बाजूबंद पहने हुए हैं, गले में हार पहना हुआ है, कलाई और पैरों में भी उन्होंने आभूषण पहने हुए हैं। वो इस तरह से खड़ी हैं मानो उन्होंने अपने दाएं हाथ में कोई पुष्प पकड़ा हो अथवा किसी को कुछ समझाने का प्रयास कर रही हों। दोस्तों, यह मूर्ति चोल काल में बनी बेहतरीन कलाकृतियों में से एक है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको video अच्छी लगी होगी और इसकी जानकारी भविष्य में आपके काम जरूर आएगी। आप बहुत अच्छे मार्क्स अपने एग्जाम में अचीव करेंगे। इसी के साथ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, video को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। धन्यवाद दोस्तों।